नमस्कार, मैं आस्था, मेरे चैनल वृन्देराखी पर आपका स्वागत है। आज मैं बताऊंगी जगन्नाथ रथ यात्रा के पीछे की मान्यता। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था jagannath mandir में जो मूर्तियां हैं उनकी विशेषता और उनके बारे में जो कथा है वह मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुकी हूँ। वो वीडियो आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगी। तो चलिए बात करते हैं जगन्नाथ जी के रथ यात्रा के बारे में। इसके पीछे कथा है, हालांकि बहुत सारी कथाएं जुड़ी हुई है जगन्नाथ रथ यात्रा से। इससे जुड़ी जो कथाएं हैं वो मैं आपको बताती हूँ। माना जाता है कि भगवान कृष्ण और बलराम की बहन सुभद्रा अपने मायके आती हैं, यानी कि द्वारिका, और अपने भाइयों से नगर घूमने की इच्छा प्रकट करती हैं। तब भगवान कृष्ण, बलराम और सुभद्रा के लिए रथ तैयार किया जाता है, जिस पर सवार होकर वह तीनों नगर की यात्रा करते हैं, नगर घूमते हैं, भ्रमण करते हैं। इनकी सुंदर झांकी को देखने के बाद ये रथ यात्रा के रूप में जगन्नाथपुरी में मनाया जाने लग गया। दूसरी कथा के अनुसार मान्यता यह है कि एक बार भगवान कृष्ण की रानियों ने माता रोहिणी से भगवान कृष्ण के रासलीला के प्रसंग को जानना चाहा, तो माता रोहिणी ने कहा, ठीक है, हम इस कथा को कहेंगे और इसके लिए सुभद्रा को हम यहाँ से भेज देंगे। सुभद्रा को भगवान कृष्ण की इस रासलीला के बारे में बताना माता रोहिणी नहीं चाहती थी, इसलिए सुभद्रा भगवान कृष्ण और बलराम के साथ नगर भ्रमण के लिए निकल जाती हैं। तभी नारद जी तीनों को एक साथ देखते हैं और इच्छा प्रकट करते हैं कि इन तीनों की सुंदर झांकी बार-बार इसी प्रकार देखने को मिले, और भगवान ने उनकी इच्छा को मान लिया। उसी के बाद से जगन्नाथ रथ यात्रा, जिसमें तीनों भाई बहन की प्रतिमा को रथ में बिठाकर यात्रा करवाई जाती है। इसी प्रकार और भी बहुत सारी कथा है जो कि रथ यात्रा से जुड़ी हुई है। एक विशेष कथा जो कि रथ यात्रा के दौरान वह देखी भी जाती है कि उसी प्रकार रथ यात्रा की जाती है। कहा जाता है कि भगवान कृष्ण, सुभद्रा और बलराम जी तीनों अपनी मौसी के यहाँ जाना चाहते हैं, जिसके लिए वह रथों पर सवार होके यात्रा करने के लिए निकल जाते हैं। और आज भी इसी प्रकार इस रथ यात्रा को मनाया जाता है। आषाढ़ मास के शुक्ल पक्ष की दूसरे दिन से जगन्नाथ यात्रा शुरू होती है। यात्रा शाम तक गुड़ीचा मंदिर, जो कि मंदिर की देवी जो हैं, उन्हें भगवान कृष्ण की मासी माना जाता है। यात्रा वहां जाकर रोकी जाती है। शाम तक यात्रा उस मंदिर में पहुंच जाती है।
दस दिन भगवान कृष्ण यानी कि जगन्नाथ जी, सुभद्रा, बलराम जी वहीं रहते हैं और तरह तरह से उनकी पूजा अर्चना गुड़ीचा मंदिर में की जाती है। कई प्रकार के भोग लगाए जाते हैं, लोग वहां दर्शन के लिए इकट्ठा होते हैं। महाप्रभु वल्लभाचार्य जी ने जगन्नाथपुरी से मिलने वाले प्रसाद को महाप्रसाद का नाम दिया। भक्त इस प्रसाद के लिए ललायित रहते हैं। कहा जाता है कि जगन्नाथपुरी का प्रसाद अमृत के समान है और उसे प्राप्त करने के लिए सभी लोग प्रयास करते हैं। दसवें दिन वहाँ से यात्रा जगन्नाथ जी के लिए वापसी करती है। जितने दिन भगवान जगन्नाथ जी अपनी मासी के यहाँ रहते हैं, उतने दिन उत्सव का माहौल रहता है। और ये कथा बहुत पुरानी कथा चली आ रही है, प्रचलित है, जो कि जगन्नाथ यात्रा की विशेषकर कथा है, जिसके अनुसार जगन्नाथ यात्रा आज भी की जाती है। तो ये थी जगन्नाथ यात्रा से जुड़ी विशेष कथाएं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।